पिछले सप्ताह टीकाकरण की गति थोड़ी धीमी पड़ गई, जिसके बाद कई सारे विश्लेषकों की टिप्पणियां आई कि कैसे केंद्र सरकार टीकाकरण अभियान का प्रबंधन करने में विफल रही है, वह घटिया काम कर रही है। इसके साथ कुछ मीडिया रिपोर्ट्स भी आई जो यह दर्शाती थी कि टीके के अभाव के कारण कितने सारे जिलों में कितने टीकाकरण केंद्रों को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है। इस पूरे मामले को राजनीतिक रंग देने के लिए विभिन्न राज्यों से राजनेताओं की भी टिप्पणियां आई, जैसे केरला के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन जो कि दिल्ली से तिरुवनंतपुरम पहुंचे और वहां पहुंचकर उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उन्होंने टीके के अभाव की शिकायत की है। ऐसे ही पंजाब के स्वास्थ्य मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू ने टीके के अभाव की शिकायत की और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने ट्वीट करके ऐसी शिकायत की। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने तो टीके के अभाव की बात करते हुए यह तक कह दिया कि उन्होंने एक करोड़ अतिरिक्त खुराकों की मांग की है केंद्र सरकार से। इसी प्रकार की आवाजें तेलंगाना और राजस्थान से भी सुनने को मिली, लेकिन इन सब का उत्तर दिया है कैबिनेट स्वास्थ्य मंत्री Mansukh Mandaviya ने। वैसे रोचक है कि उनके शपथ ग्रहण के बाद सोशल मीडिया पर उनके पुराने ट्वीट निकालकर उसमें अंग्रेजी की गलतियों को खोजा जा रहा था और यह तक कहा जा रहा था कि यदि अंग्रेजी नहीं आती तो हिंदी में क्यों नहीं लिखते। और अब शायद इन ट्रोल्स को भी जवाब दे दिया है Mansukh Mandaviya ने, क्योंकि उन्होंने यह जो ट्वीट श्रृंखला लिखी है टीके के अभाव के बारे में, वह पूर्ण रूप से हिंदी में है। इसमें वे बताते हैं कि जून में जहां राज्यों को 11.46 करोड़ खुराकें दी गई थी, वहीं जुलाई में 13.5 करोड़ खुराकें आवंटित की गई हैं, यानी 2 करोड़ अधिक खुराकें दी जा रही हैं जून की तुलना में जुलाई में। इसके अलावा उन्होंने बताया कि किस राज्य को जुलाई में कितनी खुराकें मिलेंगी, इस बात की जानकारी उसे 19 जून को ही दे दी गई थी और हर दिन कितनी खुराक मिलेगी इसके लिए जुलाई के पहले पखवाड़े के हर दिन की जानकारी 27 जून को दे दी गई थी और जुलाई के दूसरे पखवाड़े की जानकारी 13 जुलाई को दे दी गई थी। ऐसे में राज्यों के पास पूरी जानकारी थी कि उनके पास कितनी टीका खुराकें हैं और उन्हें कितनी टीका खुराकें मिलने वाली हैं, और ऐसे में जो पूरा नियोजन करना था कि टीकाकरण अभियान को कैसे चलाना है, किस जिले में चलाना है, कहां पर अधिक जोर देना है, यह सब राज्यों के हाथ में था। और इस तरह का लांछन लगाना केंद्र सरकार पर कुप्रबंधन का या कहीं से सही नहीं है, क्योंकि जब पूरा हिसाब किताब पहले से स्पष्ट है तो यह कुप्रबंधन कैसे हुआ। लेकिन फिर भी वे तो सरकार के मंत्री हैं, तो आप उनकी बात पर विश्वास क्यों करेंगे। इसलिए मैं कुछ डाटा के माध्यम से बताना चाहती हूं कि देश भर में टीकाकरण अभियान कैसे चल रहा है।
वेणुगोपाल नारायणन 12 जुलाई तक का डाटा लेते हैं और क्योंकि 31 दिन है जुलाई में और 12 जुलाई तक का डाटा लिया गया है तो जुलाई का जो कुल लक्ष्य है उसका उनचालीस प्रतिशत पूरा होना चाहिए था 12 जुलाई तक। तो वे तुलना करते हैं कि किन राज्यों में कितने टीके लगाए गए और जुलाई के लिए किन राज्यों को कितने टीके आवंटित किए गए हैं। इस पूरे विश्लेषण के परिणाम चार रोचक बिंदुओं में मैं बताती हूँ। सबसे पहली बात तो यह कि पूरे भारत में यदि देखा जाए तो टीकाकरण अभियान मात्र एक प्रतिशत पीछे चल रहा है, यानी उनचालीस प्रतिशत टीकाकरण होना चाहिए था जुलाई का, जो कि अड़तीस प्रतिशत हुआ बारह जुलाई तक। दूसरी बड़ी बात है कि कई सारे राज्यों में तो टीकाकरण अभियान लक्ष्य से आगे चल रहा है, जैसे उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका। इन राज्यों में आधे से ज्यादा जुलाई के लक्ष्य को पूरा भी किया जा चुका है। और कुछ राज्य जो छोटे राज्य हैं, सिक्किम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, अंडमान, यहाँ पर तो लगभग टीकाकरण अभियान पूरा हो गया है जुलाई के लिए जितना लक्ष्य था उतना। तीसरी बड़ी बात यह है कि छत्तीसगढ़ मात्र एक प्रतिशत पीछे और ऐसे ही बिहार छह प्रतिशत और उत्तर प्रदेश पांच प्रतिशत पीछे है, जो कि काफी कम संख्या मानी जाती है। लेकिन चौथी बात में ध्यान दें कि कुछ राज्य ऐसे भी हैं जो चिंता का विषय बने हुए हैं, जैसे आंध्र प्रदेश अपने लक्ष्य से सोलह प्रतिशत पीछे चल रहा है, दूसरे नंबर पर झारखंड है जो चौदह प्रतिशत पीछे चल रहा है और तीसरे नंबर पर राजस्थान है जो तेरह प्रतिशत पीछे चल रहा है और ऐसे ही चौथे और पांचवें नंबर पर पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु है। हालांकि ये जो पूरा डाटा है यह अस्थायी है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि पिछले सप्ताह भले ही टीकाकरण में थोड़ी धीमी हो गई थी गति, लेकिन फिर भी फिर से डोज मिलने लगी है राज्य सरकारों को। और साथ ही अब पिछले कुछ घंटों में देखा गया है कि टीकाकरण अभियान फिर से गति पकड़ने लगा है। और वैसे भी जब यह गति धीमी भी हुई थी तब भी औसत रूप से प्रतिदिन 40 लाख लोगों का टीकाकरण किया जा रहा था। ऐसे में हम इस चीज को लेकर आश्वस्त हो सकते हैं कि भारत टीकाकरण अभियान में पिछड़ा नहीं है। जो कमी हुई वह काफी अस्थायी थी और उसे जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा और इसलिए हमें अपनी सरकार पर भरोसा रखना चाहिए। मैं हूं निष्ठा अनुश्री, देखते रहें Swarajya.